करे कर्तव्यों की पूर्ति, करे कर्तव्यों की पूर्ति होगी बड़ी उन्नति। कभी-कभी ईश्वर आपकी परिस्थिति नहीं बदलता है, क्योंकि उससे आपकी मनस्थिति बदलनी होती है। मनस्थिति बदलने के बाद कई चीज़ें सरल एवं सहज हो जाती है। इस बात को मीन राशि के जातकों ने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम जुलाई 2023 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज हम मीन राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाला विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो अत्यंत संवेदनशील, भावना प्रधान लोगों के राशि के रूप में मीन राशि की पहचान है। देवगुरु बृहस्पति आपके राशि स्वामी हैं। कई बार आप बुद्धि से कम और भावना से अधिक विचार करते हैं। कभी-कभी तो भावनाओं में बह जाते हैं। वही आपकी मानसिकता होती है। कोई भी आए और हक से आपको काम बताए, आप भी उतने ही हक से, प्रसन्नता से वह काम करते हैं। साथ ही सामने वाले व्यक्ति से उस प्रकार के व्यवहार और सहयोग की अपेक्षा करते हैं, लेकिन वह संभव नहीं हो पाता। सामने वाला व्यक्ति आपको आवश्यकता पड़ने पर सहयोग नहीं करता है, जिससे आपको बड़ी परेशानी होती है। इस बात को ध्यान में लेकर आप अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें, यह सलाह दी जाती है। धन, परिवार, वाणी की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के धनस्थान में गुरु महाराज स्वयं विराजमान है। साथ ही राहु ग्रह भी आपके धनस्थान में विराजमान है। जैसा हमें पता है कि राहु ग्रह अटैचमेंट देता है और राशि स्वामी जब धन स्थान में होता है तब वह अधिक से अधिक धन कमाने की आंतरिक इच्छा उत्पन्न करता है। कुल मिलाकर मीन जातकों के लिए धन प्राप्ति के कई योग इस काल में निर्माण होंगे। गत काल में आपने बड़ा संघर्ष किया है तो यह काल आपके लिए सफलता का रहेगा, इसीलिए आपने इस काल का सदुपयोग करना चाहिए। पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए यह महीना लाभकारी कहा जा सकता है, क्योंकि आपके तृतीय तृतीय के तृतीय स्थान में विराजमान है। उनकी यह स्थिति अत्यंत शुभदायी, लाभकारी मानी जाती है। परिणाम स्वरूप इस काल में आप बढ़िया परिश्रम करने वाले हैं।
महत्वपूर्ण बात है कि उसमें आप बुद्धि का भी उपयोग करेंगे। इष्ट देव आपको सहयोग करने वाले हैं और आप सफलता के मार्ग पर चलने वाले हैं। संक्षेप में, पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से यह महीना आपके लिए लाभकारी रहेगा। शिक्षा संतति की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए यह महीना थोड़ा परेशानी का रहेगा। शिक्षा में अचानक रूप से बाधा निर्माण होना, कोई समस्या उत्पन्न होने जैसे प्रसंग निर्माण होने की संभावना रहेगी। इसीलिए अध्ययन की उचित योजना बनाकर रखें और उस अनुसार अध्ययन करने का प्रयास करें, ऐसी सलाह दी जाती है। क्योंकि ग्रह स्थिति जब आपके लिए प्रतिकूल होती है तब अधिक अध्ययन कर उसकी कमी को आप भर सकते हैं। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए यह महीना लाभकारी कहा जा सकता है, क्योंकि इस काल में आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य का साथ होगा, भाग्य का साथ होगा, धन प्राप्ति के लिए आप प्रयास करेंगे। इसीलिए इन सभी दृष्टियों से यह काल आपके लिए शुभदायी एवं लाभकारी कहा जा सकता है। उसका आपने पूरा उपयोग करना चाहिए।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो यह अवधि इन दोनों मोर्चों पर बड़ी सफलता प्राप्त करने का है, ऐसा हम मीन जातकों के लिए कह सकते हैं। आप गत कई महीनों से बड़ी परेशानी के साथ प्रगति के मार्ग पर चल रहे थे। अब सभी ग्रह आपको सहयोग करने वाले हैं और आप प्रगति के मार्ग पर आगे बढ़ने वाले हैं। फिर चाहे आप नौकरी में हो या व्यावसायिक हो, उसमें आपकी प्रगति होने वाली है, बड़ी सफलता आपको मिलने वाली है। इसीलिए इस काल का पूरा लाभ उठाइए। यह भले ही साढ़े साती का प्रथम चरण हो, लेकिन वह आपको उन्नति भी प्रदान कर सकता है, क्योंकि वहाँ से आगे साढ़े साती में भी आपकी बड़ी उन्नति होने की संभावना को नकारा नहीं जा सकता। इस बात को ध्यान में रखना चाहिए। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए इस महीने कई शुभ संकेत निर्माण होने वाले हैं। उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो चतुर्थ स्थान में निर्माण होने वाला भद्र राजयोग यह अत्यंत बड़ा शुभ संकेत कहा जा सकता है, क्योंकि वह पंच महापुरुष योग में से एक अत्यंत शुभ राजयोग है। साथ ही राशि स्वामी धन स्थान में यह भी बड़ा शुभ संकेत है। ऐसे कई शुभ संकेत इस काल में आपके लिए निर्माण होंगे और उनके आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इसीलिए इस काल का सदुपयोग कीजिए।
कर्म की दृष्टि से विचार करें तो आपके राशि स्वामी गुरु महाराज ही आपके कर्मेश है, जो इस समय काल में आपके धन स्थान में विराजमान है। उनकी इस स्थिति का अर्थ है कि मीन जातकों ने उचित कर्म करना चाहिए। ऐसा करने पर धन आपकी ओर स्वयं चलकर आएगा। इस बात को पहले ही ध्यान में लेते हुए आपने अधिक से अधिक कर्म करने का प्रयास करना चाहिए, वह आपके लिए लाभकारी रहेगा। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए लाभेश शनिदेव होते हैं, जो आपके व्यय स्थान में विराजमान है। साढ़े साती का प्रथम चरण उन्होंने शुरू कर दिया है। परिणाम स्वरूप इस काल में आपको भरपूर लाभ प्राप्त होगा, जिस कारण आप अत्यंत उत्साह में रहेंगे। लेकिन उसी उत्साह के साथ आपको अपनी जिम्मेदारियों को भी पूरा करना है, क्योंकि मूल रूप से शनि महाराज की साढ़े साती मनुष्य को जिम्मेदारियां सिखाने के लिए आती है। चंद्रमा अर्थात मन और शनि अर्थात जिम्मेवारी होती है। आपके मन से अर्थात चंद्रमा से जब शनि का गोचर शुरू होता है, तब वे आपको सूचित करते हैं कि आप जिम्मेदारियों को पूरा करें, मैं आपको सफलता प्रदान करूंगा। उस अनुसार आप उचित कर्म करें, उससे आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा। इस बात को ध्यान में लीजिए। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए इस काल में यात्रा के कई योग निर्माण होने वाले हैं। उन यात्राओं से आपको सफलता के साथ लाभ मिलेगा। नई संकल्पनाएं सामने आएगी। खर्च का विचार करें तो हॉस्पिटल पर, खरीदारी पर, मौज मस्ती पर, ऐसे कई कारणों से आपका खर्च हो सकता है। इसीलिए मानसिकता पहले से ही बना ले और आगे बढ़े। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी नहीं हो सकता। उस अनुसार हर दिन सभी के लिए समान नहीं हो सकता। महीने के कुछ दिन सुख, समाधान, सफलता लेकर आते हैं तो कुछ दिन संघर्ष, कठिनाइयाँ और तनाव से भरे होते हैं। इस दृष्टि से मीन जातकों के लिए दो, दस और बीस यह दिन विशेष रूप से सुखदायक एवं शुभ रहेंगे। साथ ही आठ, सत्रह और सत्ताईस यह दिन अशुभ एवं तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयों, बाधाओं और समस्याओं का अनुभव करेंगे तो यह मानसिकता पहले से ही बना ले और आगे बढ़े। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में छोटे-छोटे बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार उपाय का विचार करें तो हर राशि का एक ईश्वर होता है और उसका विशेष मंत्र भी होता है। उस पर संशोधन कर हमने आपके लिए विशेष उपाय निकाले हैं। उसमें मीन राशि की दृष्टि से ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। यह मंत्र आपको सूचित किया जाता है। यह मंत्र का आपने पहले दिन 108 बार जाप करना है और प्रतिदिन 5 बार पूरा महीना जाप करना है। उसके शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए जुलाई 2023 कैसा रहेगा, यह समझाने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। हम पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।